अगर आप 2024 में कक्षा बारहवीं में एडमिशन ले चुके हैं और 2024-25 के लिए रसायन विज्ञान का पाठ्यक्रम जानना चाहते हैं तो यह वीडियो बिल्कुल आप सभी के लिए ही है। हेलो प्यारे बच्चों, मैं हूं आपका भैया ऋषभ सिंह और आप सभी का आपके अपने यूट्यूब परिवार rishi s classes पर स्वागत करता हूं। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो भी बच्चे 2024 में कक्षा बारहवीं में एडमिशन ले चुके हैं और कक्षा बारहवीं के रसायन विज्ञान यानी कि रसायन शास्त्र का syllabus जानना चाहते हैं, उन सभी बच्चों के लिए यह वीडियो बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है, जो कि 2024-25 के बच्चों के लिए ही है। ठीक है, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि रसायन विज्ञान में टोटल कितने chapters हमें पढ़ने हैं, उन chapters के अंतर्गत उनके कौन-कौन से नाम्स हैं यानी कि उनके नामों के बारे में हम जानेंगे, और फिर उन चैप्टर के अंतर्गत, उन पाठों के अंतर्गत कौन-कौन से टॉपिक्स हैं जिन पर हमें पढ़ना रहेगा, जिन पर हमें लेक्चर्स आप सभी को प्रोवाइड करना है, उन सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को मैं बताने वाला हूं। तो चलिए अपने इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। लेकिन अगर आप सब इस चैनल पर पहली बार आए होंगे और अपने तैयारी को स्टार्टिंग से ही बेहतर बनाना चाहते हैं तो जरूर सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा। अगर आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करना चाहते हो तो उन्हें भी ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए अपने इस लेक्चर की हम शुरुआत करते हैं। बात करते हैं कि कक्षा बारहवीं के chemistry का क्या syllabus है, इसको हम जानते हैं। तो टोटल अगर हम बात करते हैं तो कक्षा बारहवीं के chemistry के syllabus के अंतर्गत टोटल 10 chapters हमें देखने को मिलने वाले हैं और उनके नाम क्या हैं, उनके टॉपिक्स कौन-कौन से हमें पढ़ने हैं उनके अंतर्गत, इन सभी चीज़ों को चलिए अब हम डिटेल में बात करना स्टार्ट करते हैं। तो अगर यहाँ पर बात करते हैं तो कक्षा बारहवीं के जो रसायन विज्ञान का पाठ्यक्रम है उसमें हम सबसे पहले पाठ पर बात करते हैं तो पाठ एक का नाम है विलयन। विलयन में हम जानेंगे कि विलयन क्या है, विलयन कितने प्रकार के होते हैं, गैसों का द्रवों में विलयन क्या होता है, ठोसों का द्रवों में विलयन क्या होता है, इन सभी चीज़ों पर हम बात करेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि राउल्ट का नियम क्या होता है। राउल्ट का नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट आप सभी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा। उसके बाद इसी में ही और, और भी हम चीज़ों पर बात करेंगे कि हम पढ़ेंगे कि क्वथनांक का उन्नयन क्या होता है, हिमांक का अवनमन क्या होता है। इसी में ही हम पढ़ेंगे कि वांट ऑफ गुणांक क्या होता है। इसके अलावा इस चैप्टर के अंतर्गत बहुत सारे टॉपिक्स हैं, उन सभी टॉपिक को मैं एक पीडीएफ में मेंशन कर दूंगा और वह पीडीएफ आप सभी को हम टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर देंगे। तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अदरवाइज आप हमारे व्हाट्सएप चैनल पर भी ज्वाइन कर सकते हैं, उनका लिंक आप सभी को मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। ठीक है, अब हम बात करते हैं पार्ट दो पर। तो हमने पार्ट एक के बारे में सब कुछ जाना, अब हम बात करते हैं पार्ट दो पर, यानी कि चैप्टर टू पर अगर हम बात करते हैं तो उसका नाम है विद्युत रसायन। ठीक है, वैद्युत रसायन को हम इंग्लिश में कहते हैं इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इसमें अगर हम बात करते हैं तो हम पढ़ते हैं कि विद्युत अपघटन क्या होता है। सबसे पहले तो हम यही पढ़ेंगे कि वैद्युत रसायन एक्चुअली होता क्या है, इसके बारे में हम क्यों पढ़ते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि विद्युत अपघटन क्या होता है। उसके बाद हम जानेंगे कि विद्युत अपघटन की चालकता क्या है, जिसमें हम पढ़ेंगे कि विद्युत अपघटन चालकता के अंतर्गत हम पढ़ेंगे विशिष्ट चालकता के बारे में, मोलर चालकता के बारे में और साथ ही साथ तुल्यांकी चालकता के बारे में भी हम पढ़ेंगे और इनके रिलेशन के बारे में भी हम बात करेंगे। उसके बाद हम इसमें पढ़ेंगे कि कोलराउश का नियम क्या होता है, जो कि आप सभी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, तो कोलराउश नियम को भी हमें अच्छे से पढ़ना रहेगा। उसके बाद इसी में ही और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, जैसे कि अगर हम बात करते हैं विद्युत अपघटन के नियम क्या हैं, वैद्युत अपघटनीय सेल क्या होते हैं, इनके बारे में भी बात करेंगे, सीसा संचायक सेल क्या होता है और फिर वैद्युत अपघटन श्रेणी, विद्युत रसायन श्रेणी क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में भी हम पढ़ेंगे। इसी में ही हमारे पास बहुत सारे टॉपिक्स देखने को मिलने वाले हैं। यह चैप्टर काफ़ी लंबा चौड़ा चैप्टर होने वाला है, इसमें बहुत सारे टॉपिक्स आपको देखने को मिलेंगे, जैसे कि नर्स्ट इक्वेशन क्या होता है, विद्युत वाहक बल क्या होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में भी हम यहाँ पर पढ़ते हैं। ठीक है, तो ये सारे टॉपिक्स आप सभी को, इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, तो उन सभी टॉपिक को मैं एक पीडीएफ में मेंशन कर दूंगा और वह पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने अगले पार्ट की तरफ। तो पार्ट तीन में अगर हम बात करते हैं तो हम पढ़ते हैं रासायनिक बलगतिकी के बारे में। अब रासायनिक बलगतिकी को इंग्लिश में कहते हैं कि केमिकल काइनेटिक्स। अब केमिकल काइनेटिक्स में हम क्या-क्या पढ़ेंगे, सबसे पहले तो हम जानेंगे कि रासायनिक बलगतिकी हम क्यों पढ़ते हैं, क्या होता है, ठीक है। और उसके बाद हम इसमें पढ़ेंगे कि बल-, आ, रासायनिक बलगतिकी के अंतर्गत हम पढ़ेंगे कि जो अपक्रिया होता है उसका वेग क्या है, यानी कि कोई भी अपक्रिया हो रही है तो वह कितनी गति से हो रही है, उसका वेग क्या है, इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे कि जो रासायनिक अपक्रिया का वेग है वह दो प्रकार का होता है, एक औसत अपक्रिया होता है, एक औसत वेग होता है और दूसरा होता है तात्क्षणिक वेग, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। उसके बाद इसी को ही आगे बढ़ाते हुए हम पढ़ेंगे कि कौन-कौन से ऐसे कारक हैं जो कि जो हमारे पास अभिक्रिया का वेग है उसको प्रभावित कर सकते हैं, जिसमें हम पढ़ेंगे कि हमारे पास सांद्रता है और फिर इसमें हम पढ़ेंगे कि आ, तम, जो हमारे पास टेम्परेचर होता है वह किस प्रकार से फैक्टर करता है। इन सभी चीज़ों पर भी हम बातें करेंगे और भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं, उन सभी चीज़ों को हम बताएंगे आप सभी को, ठीक है। उसके बाद अगर हम आगे बढ़ेंगे तो हम समझेंगे कि जो कंसंट्रेशन होता है वह रेट ऑफ रिएक्शन को, I mean जो सांद्रता होता है वह किस प्रकार से किसी भी रिएक्शन की गति को प्रभावित करता है, वेग को प्रभावित करता है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे। फिर उसके बाद इसी में हम पढ़ेंगे कोटि, किसी भी रिएक्शन का, किसी भी अभिक्रिया का कोटि क्या है, जिसमें हम पढ़ेंगे कि शून्य कोटि अभिक्रिया क्या होता है, प्रथम कोटि अभिक्रिया क्या होता है, इसमें उनके हम इक्वेशंस को भी ड्राइव करेंगे, ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। इसी में ही हम पढ़ेंगे। उसके बाद आगे बढ़ते हुए हम पढ़ेंगे कि आ, जैसे हम बात करेंगे अर्हेनियस इक्वेशन क्या है, सक्रियण ऊर्जा क्या है, और फिर इसमें हम टेम्परेचर कोफिशिएंट के बारे में भी पढ़ेंगे। तो बहुत सारे टॉपिक्स हैं इस चैप्टर के अंतर्गत, काफ़ी चौड़ा लंबा चौड़ा चैप्टर है, तो इसमें बहुत सारे टॉपिक्स हैं, वो सभी टॉपिक आप सभी को हम पीडीएफ में मेंशन कर देंगे, आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड कर देंगे। ठीक है, बढ़ते हैं अपने पार्ट चार की तरफ। एक्चुअली हर एक चैप्टर के पीडीएफ को मतलब टॉपिक को इस बोर्ड पर लिखना पॉसिबल नहीं था, डिजिटल बोर्ड होता तो वो अलग बात होती, लेकिन यहाँ पर लिखना पॉसिबल नहीं था, इसलिए मैंने चीज़ों को लिखा नहीं है, सारी चीज़ों को मैं ओरली बता दे रहा हूँ, और जो जो टॉपिक छूट जाएंगे उन्हें पीडीएफ में मैं प्रोवाइड कर दूंगा। बढ़ते हैं अपने अगले चैप्टर की तरफ। तो अगले चैप्टर में हम पढ़ेंगे पार्ट चार के अंतर्गत डी और एफ ब्लॉक के तत्व के बारे में, यानी कि डी और एफ ब्लॉक के एलिमेंट के बारे में जब हम पढ़ेंगे तो इसमें हम जानेंगे कि डी ब्लॉक के तत्व क्या हैं, उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या ऐसे किया जाता है, कौन-कौन से हमारे पास तत्व होते हैं, उनके कितने प्रकार के प्रॉपर्टीज होते हैं, फिजिकल प्रॉपर्टीज पर ही ज़्यादा फोकस होता है, तो उन सभी चीज़ों पर बात करेंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे एफ ब्लॉक के तत्व के बारे में। तो एफ ब्लॉक में भी सेम प्रोसीजर, इसमें हम पहले एलिमेंट्स को देखेंगे तो हमें पता चलेगा कि एक लैंथेनाइड सीरीज होता है, एक एक्टिनाइड सीरीज होता है। फिर उसके बाद हम जानेंगे कि जो ये लैंथेनाइड और एक्टिनाइड हमारे पास श्रेणी है उसमें कौन-कौन से तत्व हैं और साथ ही साथ उनका क्या इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इन सभी चीज़ों के बारे में जानेंगे। उसके बाद हम इसमें और भी कुछ गुण के बारे में भी जानेंगे, जैसे भौतिक गुणों के ही बारे में ज़्यादातर जानते हैं। ठीक है, तो इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, उन सभी टॉपिक को मैं पीडीएफ में मेंशन कर दूंगा, आप लोगों को पीडीएफ प्रोवाइड कर दिया जाएगा। बढ़ते हैं अपने पार्ट पाँच की तरफ, जिसमें हम पढ़ेंगे उपसहसंयोजी यौगिक क्या होता है। तो उपसहसंयोजी यौगिक के बारे में अगर हम बात करते हैं तो इसमें हम पढ़ते हैं कि योगात्मक यौगिक क्या होता है, आणविक यौगिक क्या होता है। इसमें हम बहुत ही इंपॉर्टेंट थियरीज के बारे में पढ़ेंगे, आई I mean सिद्धांतों के बारे में पढ़ेंगे। लेकिन उससे पहले हम पढ़ेंगे कि कुछ ऐसे जटिल यौगिक हैं जिनके आईपीएससी नेम हमें जानने होंगे, क्योंकि वहां से डायरेक्ट क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद इसी में ही हम पढ़ेंगे कि हमारे पास क्रिस्टल फील्ड सिद्धांत क्या होता है, संयोजी बंध सिद्धांत क्या होता है, जिसे हम वीबीटी यानी कि वैलेंस बॉन्ड थियरी कहते हैं। उसके बाद हम पढ़ेंगे एलएफटी के बारे में, यानी कि लिगांड फील्ड सिद्धांत क्या होता है। ठीक है, इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक हैं, आप सभी को पीडीएफ में मिल जाएगा। बढ़ते हैं अपने पार्ट पाँच की, पार्ट छः की तरफ, जिसमें हम पढ़ते हैं कि हेलो एल्केन और हेलो एरीन क्या होता है। ठीक है, तो अगर यहाँ पर बात करते हैं तो हमने कुछ फिजिकल के chapters देखे, कुछ इनऑर्गेनिक के चैप्टर देखे। अब हम बढ़ते हैं अपने ऑर्गेनिक के चैप्टर की तरफ। ठीक है, तो इसमें हम पढ़ते हैं कि हेलो एल्केन और हेलो एरीन क्या होता है, इनका हम कैसे प्रिपरेशन करते हैं, यानी कि कैसे हम इन्हें लैब में बनाते हैं या फिर किसी और भी प्रकार से हम कैसे इनका फॉर्मेशन यानी कि बनाना, निर्माण कैसे करते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। फिर इसके हम प्रॉपर्टीज़ के यानी कि गुणों के बारे में जब बात करना स्टार्ट करेंगे तो उसमें हम पढ़ेंगे कि इनके भौतिक गुण क्या हैं, रासायनिक गुण क्या हैं, और इन्हीं से ही आप सभी के एग्जाम में क्वेश्चन भी पूछा जाता है। ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो वो सारी चीज़ें आप सभी को मैं पीडीएफ में ही प्रोवाइड कर दूंगा, आप लोग पीडीएफ जरूर चेकआउट कर लीजिएगा। बढ़ते हैं अपने पार्ट सात की तरफ। पार्ट सात में हम पढ़ते हैं अल्कोहल, फिनॉल और ईथर के बारे में। ठीक है, तो अल्कोहल, फिनॉल और ईथर में अगर बात करते हैं तो इनमें हम जानेंगे कि अल्कोहल क्या होता है, अल्कोहल का कैसे निर्माण किया जाता है, अल्कोहल कितने प्रकार के होते हैं, इनके नामांकरण के बारे में बात करेंगे, इनके हम अलग-अलग प्रकारों के बारे में बात करेंगे। हम जानेंगे कि मोनोहाइड्रिक अल्कोहल क्या होता है, डाईहाइड्रिक अल्कोहल क्या होता है और ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल क्या होता है। ठीक है, और फिर इन्हें हम कैसे पहचानेंगे, इन सभी चीज़ों पर बात करेंगे। साथ ही साथ इन्हें हम एक दूसरे से कैसे अलग कर सकते हैं, इन चीज़ों के बारे में भी बात करेंगे। इनके हम भौतिक गुण, रासायनिक गुण के बारे में भी बात करेंगे। ठीक है, सिमिलरली हम यहाँ पर फिनॉल और ईथर के बारे में भी यही सारी चीज़ें पढ़ेंगे कि ये क्या होते हैं, इनको कैसे बनाया जाता है, इनको बनाने के बाद हम इनके भौतिक गुण, रासायनिक गुण के बारे में भी जानेंगे। उसके बाद अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास पार्ट आठ आता है, जिसमें हम पढ़ते हैं एल्डिहाइड, कीटोन और कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में। ठीक है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर आप सभी के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से होगा। इसमें भी हम वही सारे टॉपिक्स पढ़ेंगे कि ये क्या होते हैं, इनको कैसे बनाया जाएगा, इनके भौतिक गुण क्या होते हैं, इनके रासायनिक गुण क्या होते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में यहाँ पर हम पढ़ेंगे। इनमें कुछ नेमिंग रिएक्शंस भी होंगे, उन्हें भी हम देखेंगे। उसके बाद पार्ट नौ आता है, जिसमें हम पढ़ते हैं एमीन के बारे में। ठीक है, तो एमीन में हम जानेंगे कि हमारे पास एमीन क्या होता है, एमीन का कैसे प्रिपरेशन किया बनाया जाता है, कैसे इनके भौतिक गुण क्या है, रासायनिक गुण क्या है। साथ ही साथ इनमें हम जब इन्हें प्रकारों में डिवाइड करेंगे तो हम पढ़ेंगे कि प्राथमिक एमीन क्या है, द्वितीयक एमीन क्या है, तृतीयक एमीन क्या है, और फिर इन्हें हम कैसे अलग-अलग पहचान सकते हैं, डिफ्रेंशिएट भी करेंगे। ठीक है, और डाइजोनियम लवण के बारे में भी इसी चैप्टर के अंतर्गत पढ़ते हैं। तो ओवरऑल इस चैप्टर के अंतर्गत भी मल्टीपल टॉपिक्स हैं, बहुत सारे टॉपिक्स हैं, उन सभी टॉपिक को मैं पीडीएफ में प्रोवाइड कर दूंगा। बढ़ते हैं अपने लास्ट चैप्टर की तरफ, पार्ट दस, जिसमें हम पढ़ते हैं जैव अणु के बारे में। जैव अणु यानी कि बायोमोलिक्यूल्स के बारे में हम पढ़ेंगे, जिसमें हम पढ़ेंगे कि कार्बोहाइड्रेट क्या होता है, हम केमिकल रिएक्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से चीज़ों को देखेंगे। ठीक है, फिर इसी में ही हम पढ़ेंगे कि प्रोटीन्स क्या होता है, और उसके बाद हम पढ़ेंगे कि न्यूक्लिक एसिड क्या होता है। न्यूक्लिक एसिड में हमें केवल दो टॉपिक ही पढ़ना रहेगा, डीएनए और आरएनए। जबकि कार्बोहाइड्रेट में अगर बात किया जाए तो हमें पढ़ना है कि मोनोकार्बोहाइड्रेट क्या होता है, और फिर हम इसमें डाई कार्बोहाइड्रेट के बारे में भी पढ़ेंगे, यानी कि सैकराइड्स के बारे में हम पढ़ेंगे। तो वहाँ पर आपको मैं समझाऊंगा, ग्लूकोज फ्रक्टोज के बारे में जानेंगे, उनके प्रिपरेशन के बारे में जानेंगे, उनके म्यूटा रोटेशन के बारे में भी जानेंगे। बहुत सारे टॉपिक्स हैं, उन सभी चीज़ों के बारे में हम पढ़ेंगे, ठीक है। और प्रोटीन में भी हम जानेंगे कि प्रोटीन क्या होता है, पेप्टाइड क्या होता है, पेप्टाइड बॉन्ड क्या होता है, और फिर यहाँ पर हम जानेंगे कि एमिनो एसिड क्या होता है, यानी कि एमिनो अम्ल क्या होता है। इन सभी चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे। फिर उसके बाद हम प्रोटीन के ही अंतर्गत जानेंगे कि प्रोटीन के स्ट्रक्चर्स यानी कि संरचना कैसे बनाए जाते हैं, यानी कि प्राथमिक प्रोटीन का संरचना क्या होता है, द्वितीयक प्रोटीन का क्या संरचना होता है, तृतीयक प्रोटीन का क्या संरचना होता है, इन सभी चीज़ों के बारे में हम पढ़ते हैं, ठीक है। इसी के अंतर्गत और भी बहुत सारे टॉपिक्स हैं, तो वो सभी टॉपिक्स आप सभी को हम पीडीएफ में प्रोवाइड कर देंगे। आप लोगों को पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको वो सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। तो अब इस वीडियो को यहीं पर हम समाप्त करते हैं। I hope आप सभी को ये सारी चीज़ें समझ में आ चुकी होंगी। आप लोग अगर इतनी चीज़ों का स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, हम साइड हो चुके हैं। और ये हमने अपने 2024-25 के बच्चों के लिए रसायन शास्त्र यानी कि रसायन विज्ञान का हमने पाठ्यक्रम डिस्कस कर लिया, यानी कि syllabus हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। अब अगले वीडियो में जब हम मिलेंगे तो हम अपने पहले चैप्टर यानी कि पार्ट वन बिलियन का शुरुआत करेंगे और हर एक टॉपिक को डिटेल में डिस्कस करते हुए ही चलेंगे। तो I hope आप सभी को सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आ चुकी होंगी। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर लाइक करिएगा, साथ ही साथ कमेंट करते हुए जरूर हमें बताइएगा कि ये सारे वीडियोस कैसे लग रहे हैं और हमें कौन-कौन से chapters पढ़ने हैं। इन सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को आइडिया लग गया होगा। इनके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस मैं प्रोवाइड करूं या फिर आप सभी को टॉपिक वाइज लेक्चर प्रोवाइड करूं, इन चीज़ों के बारे में आप लोग ज़रूर बताइएगा। और इनके पीडीएफ आप सभी को टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक आप सभी को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो इस चैनल पर पहली बार आए होंगे तो जरूर सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लीजिएगा, जिससे हम जैसे ही लेक्चर्स प्रोवाइड करना शुरू करें तो उनके नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो हम सब मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक पढ़ते रहिए, संघर्ष करते रहिए और सफल होते रहिए।